Friends and welcome back to my channel once again Pharmacist Everyone. आज मैं जो आप लोगों के लिए अपडेट ले आया हूँ, कुछ दिन पहले आप लोग जानते ही होंगे NIT National Institute of Technology Delhi के अंदर Pharmacist का एक वैकेंसी निकला था अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर। उसी के बारे में हम लोग आज डिटेल्स में बात करेंगे। कुछ दिन पहले जो वैकेंसी निकला था Pharmacist पोस्ट का, उसका अभी ऑफिशियल रिटन एग्जामिनेशन डेट आ गया। तो हम लोग सीधा देख लेते हैं जो Pharmacist का रिटन एग्ज़ाम कब होने वाला है। सो आप लोग देख सकते हो इधर लिखा हुआ है schedule of written test for Pharmacist level 5 कब होने वाला है। 6/1/2023 सुबह 9 बजे से रिटन एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। उसका आंसर की कब अपलोड किया जाएगा वो भी 6/1/2023 उसी दिन आंसर की अपलोड किया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट द्वारा। So last date of receipt of representations on answer keys, मतलब आप लोगों को कोई अगर ध्यान हुआ कुछ गलती हुआ है क्वेश्चन, वो आप लोग रिव्यू कर सकते हो। उसका डेट दिया हुआ है लास्ट डेट 9/1/2023, मतलब जनवरी का 9 तारीख से अंदर आप लोगों को रिव्यू करना होगा। रिटन टेस्ट का जो रिजल्ट कब निकलेगा वो भी डेट पहले से दिया हुआ है 9/1/2023 में, मतलब जनवरी का 9 तारीख को जो रिटन टेस्ट होगा Pharmacist पोस्ट के लिए उस, उसी का रिजल्ट आ जाएगा। प्रोफिशिएंसी टेस्ट या स्किल टेस्ट कब होगा 15/1/2023 को, मतलब जनवरी, जनवरी का 15 तारीख को Pharmacist पोस्ट के लिए प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। सो सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा हम लोग देख लेते हैं। There will be two papers, paper 1 general and paper 2 proficiency test, मतलब दोनों पेपर होगा। जनरल पार्ट में क्या रहेगा, जनरल सेक्शन रहेगा और पोस्ट रिलेटेड मतलब फार्मेसी रिलेटेड जो क्वेश्चन वो जनरल पार्ट में रहेगा। सो दोनों पार्ट का कितना मार्क्स टोटल होगा, पार्ट 1 में रहेगा 50 मार्क्स, पार्ट 2 में रहेगा 50 मार्क्स। सो टोटल मिलाकर कितना हुआ, 100 मार्क्स का एग्जाम होगा। एक मार्क का पर क्वेश्चन रहेगा। जनरल सेक्शन में जो 50 मार्क्स का एग्जाम होगा उसका टाइम रहेगा 60 मिनट्स और 1 घंटा, और पार्ट 2 में जो Pharmacist रिलेटेड जो क्वेश्चन आएगा उसी का टाइम रहेगा 1.5 घंटा। सो पार्ट टू में प्रोफिशिएंसी टेस्ट कितना होगा, वो भी फिफ्टी मार्क्स का होगा। So the candidates who qualify the paper one general both part and part two shall be eligible to appear in the part two. मतलब दोनों पार्ट में जो क्वालिफाई करेगा वो प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। The number of candidates to be called for paper two proficiency test shall be decided by selection committee on the basis of the performance of the candidates. मतलब सिलेक्शन कमेटी द्वारा वो डिसाइड होगा का कितना candidate total number of candidate को बुलाया जाएगा प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए। So 50% weightage will be given to paper 1 general both part 1 and part 2, 50% to proficiency test. So the selection will be made on the overall merit of written test and proficiency test. मतलब written test and proficiency test both combine कर कर जो रिजल्ट निकलेगा उसी के बेसिस पे मेरिट लिस्ट होगा। सो, हम लोग देख लेते हैं टोटल कितना कैंडिडेट्स को बुलाया गया है इस एग्ज़ाम के लिए। सो, क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो list of provisionally shortlisted candidates along in the roll number for the post of pharmacist pay level five in unreserved category. So serial number एक से हम लोग शुरू करते हैं। टोटल 188 कैंडिडेट को बुलाया गया है रिटन टेस्ट के लिए। सो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट कितना है टोटल 188। पोस्ट कितना है टोटल एक अनरिजर्व पोस्ट है। टोटल एक सौ अट्ठासी लोग को कैंडिडेट को बुलाया गया है। सो, यही था आज के लिए न्यूज। मैं डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। So thank you for watching my channel. If you like my video please share and subscribe my channel.